हाल ही में G20 देशों के फॉरेन मिनिस्टर्स की एक मीटिंग हुई दिल्ली में। भारत की अध्यक्षता में हुई इस मीटिंग में दुनिया के 40 से भी ज्यादा देशों ने हिस्सा लिया। रशिया यूक्रेन वॉर और बढ़ते US China टेंशन्स के बैकड्रॉप में हुई इस मीटिंग में हमें कुछ हाई वोल्टेज ड्रामा भी दिखने को मिला। और इस मीटिंग के दौरान एक चीज तो साफ हो गई कि भारत चाहे जितना भी one earth one family one future का नारा लगा दे, दुनिया भी इस वननेस के कॉन्सेप्ट को मानने के लिए तैयार नहीं है। वो तो एक दूसरे का गला दबाने के लिए तैयार है। इस मीटिंग में हमें दुनिया में बढ़ते मतभेद और डीपनिंग ग्लोबल डिविजन्स के बारे में एक साफ तस्वीर दिखने को मिली। तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि भारत ने G20 presidency एक बहुत नाजुक मोड़ पर संभाली है। US secretary of state Antony Blinken ने हमारे देश में पांव रखने से पहले ही रशिया और चाइना के फॉरेन मिनिस्टर से ना मिलने की बात कर दी। लो भाई, और जाते जाते तक भी चाइना के फॉरेन मिनिस्टर से वो मिले नहीं, तो भाव नहीं मारे थे, सच्ची में नहीं मिले, रिलेशंस इतने खराब हो चुके हैं। हैरानी की बात तब आई जब पता चला कि जापान के फॉरेन मिनिस्टर ने भी इस G20 मीटिंग को अटेंड करने से मना कर दिया। अ, कहा कि घर में कुछ ज्यादा ही काम है। इससे हमारे डिप्लोमेटिक सर्कल में काफी एम्बैरेसमेंट हुई और काफी हैरानी भी हुई। इधर भारत के लाख कोशिश करने के बावजूद G20 के सारे पार्टिसिपेंट्स एक सहमति तक नहीं पहुंच पाए और फिर से जॉइंट कम्युनिके रिलीज नहीं हो पाया। US versus China, Russia versus Ukraine, global recession, India versus China rift, climate change debate, इस सब के बीच G20 का कुछ ठोस हासिल करना इस साल मुश्किल लगता है। लेकिन नामुमकिन को मुमकिन करना पॉलिटिक्स है और ऑप्टिक्स, चाहे वो इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक रिलेशंस हो या डोमेस्टिक पॉलिटिक्स हो, ऑप्टिक्स बहुत जरूरी है। G20 में इंडिया का फॉरेन पॉलिसी गेम क्या रहेगा और ये नरेंद्र मोदी के लिए एक डोमेस्टिक पॉलिटिकल मास्टर स्ट्रोक क्यों है, जानेंगे आज के एपिसोड में।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
Foreign ministers from around the world will attend the G20 summit.
2023 का सबसे बड़ा इवेंट होगा।
ये हमारे देश के लिए एक बहुत गर्व की बात है।
प्रधानमंत्री मोदी की वजह से पूरी दुनिया में भारत का कद बढ़ा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दुनिया के सबसे चहेते नेता बनकर उभरे।
बीते कुछ दिनों में आपने और कुछ सुना हो या ना हो, G20 के बारे में जरूर सुना हो। अगर आप न्यूज चैनल से बहुत दूर रहते हैं तब भी सुना होगा। प्लेन में सफर करते वक्त, ट्रेन में सफर करते वक्त, आ-, अच्छा अरे सब्जी खरीदने तो निकले होंगे तब भी आपने G20 के बारे में सुना होगा। नहीं सुना होगा तो आप पर यूएपीए लग जाएगा। अच्छा, G20 के बारे में अगर आपने सुना होगा तो आपने यह भी सुना होगा कि मोदी जी के इंटरनेशनल पॉपुलैरिटी और बढ़ते पावर के चलते आजादी के अमृत महोत्सव के साथ साथ भारत ने G20 की कमान संभाली है, हमें Presidency मिली है। और यह कितने गौरव की बात है, गर्व की बात है, भारत का विश्व गुरु लेवल ऑलमोस्ट अनलॉक्ड है।
सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन सच्चाई कुछ बोरिंग सी है। दरअसल दुनिया की 20 सबसे बड़ी इकोनॉमीज का एक इनफॉर्मल ग्रुप है जिसको हम G20 या ग्रुप ऑफ 20 के नाम से जानते हैं। Bharat, US, China, Russia, Indonesia, Brazil जैसे 19 देश हैं G20 मेंबर्स का हिस्सा, और पूरा का पूरा यूरोपियन यूनियन, उसके सारे देश इसका 20वां हिस्सा बनती है। कुल मिला के ये सभी देश दुनिया की 80% जीडीपी, 75% ग्लोबल ट्रेड, 60% आबादी को रिप्रेजेंट करती है। तो अगर नंबर की बात करें, आंकड़ों की बात करें, तो ये काफी बड़ा एक ग्रुप है। अब G20 presidency सारे देशों को मिलती है। ये मान लीजिए इंटरनेशनल रिंगा रिंगा रोजेस खेला जाता है, हर साल एक नया प्रेसिडेंट। अब पिछले साल नवंबर के महीने में बाली G20 summit में इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट ने ये हथौड़ा <laughs> हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथ में थमाया, और दिसंबर में G20 का यही हथौड़ा, आई मीन यही प्रेसिडेंसी ब्राजील को मिल जाएगा ऑटोमेटिकली। इस रोटेशन वाली प्रेसिडेंसी भारत के पास 2020 में आने वाली थी, लेकिन हमने इटली से कहा भाई देखो थोड़ा एडजस्ट कर लो, आजादी का अमृत महोत्सव आने वाला है, तभी प्रेसिडेंसी संभाल लेंगे। अब इटली ठहरा फुटबॉल में माहिर, दे दिया उसने पास। फिर हमने एक और पोस्टपोनमेंट मांगी और एनीवेज बाय घूम फिर कर फाइनली G20 की कमान हमने इस साल जाकर ली। अब देखो भाई, इस पर लिंक निकालने मत बैठ जाना, जैसे बहुत सारे ये पत्रकार निकालने की कोशिश कर रहे हैं, हैं कि ये 2024 इलेक्शन से लिंक्ड है, हैं, इससे माइलेज खूब निचोड़ा जाएगा। ये सब तो कोइंसिडेंस है, सब ऊपर वाले की माया है। लेकिन G20 से कोई बड़ा इंटरनेशनल डेवलपमेंट हो या नहीं हो, हमारे देश को कोई बड़ा एडवांटेज मिले या ना मिले, सबसे पहला एडवांटेज यह है कि पॉलिटिक्स में इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ने वाला है, इस पर कोई डिबेट नहीं है। एक और अहम बात, G20 presidency एक सेरेमोनियल पोजीशन है। माने भारत के प्रेसिडेंट की तरह G20 के प्रेसिडेंट के पास कोई खास पावर नहीं है कि हमने हिदायत दी तो सारे देशों को मानना पड़ेगा। माने यहां यही होगा एज होस्ट कि दूसरे देश के लीडर आएंगे, फोटो खिंचवाएंगे, खाना खाएंगे, फिर खिसक लेंगे। भारत को अपनी बात रखने का मौका जरूर मिलेगा एज होस्ट्स, लेकिन कोई एडिशनल पावर नहीं है एज अ प्रेसिडेंट। अब इस मौके की बात करते हैं, ये भारत को G20 से Profit कैसे मिलेगा, इस मौके का हम फायदा कैसे उठा सकते हैं। देखिए, G20 की शुरुआत साल 1999 में एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद हुई। उस वक्त ये फाइनेंस मिनिस्टर्स और सेंट्रल बैंक हेड्स का एक फोरम हुआ करता था, माने कंप्लीटली ऑल बिजनेस। G20 का उद्देश्य global economic stability, sustainable growth achieve करना है। माने फाइनेंशियल रेगुलेशन को आप प्रमोट करिए जिससे सारे देश ग्रो करें और एक और फाइनेंशियल क्राइसिस से हम बच सके। देखिए रहे हैं आजकल यूएस में बैंक्स कैसे कोलैप्स कर रहे हैं आए दिन।
फाइनली G20 दुनिया में एक नया इंटरनेशनल फाइनेंशियल आर्किटेक्चर बनाना चाहती तो है। 2008 के ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के समय इसको समिट लेवल तक ले जाया गया। माने तब से लगभग हर साल एक लीडर समिट भी ऑर्गेनाइज होता है G20 के अंदर, और इसका एक पॉलिटिकल रूप है, no doubt about it. G20 एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट आप देता है, लेकिन इसके पीछे बोलता पैसा ही है, बोलता ग्लोबल इकोनॉमी ही है। अब ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है। Kuku FM पर जाकर आप ग्लोबल इकोनॉमी कैसे चलता है उसके बारे में पूरा एक ऑडियो बुक सुन सकते हैं। Kuku FM हमारे आज के एपिसोड के पार्टनर्स भी हैं और आजकल वॉकिंग करते हुए मैं भी हेल्थ रिलेटेड ऑडियो बुक सुन लेता हूं, अपनी हेल्थ की इकोनॉमी इंप्रूव करने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए, बातों में वजन होना चाहिए, शरीर में नहीं। आप भी Kuku FM के ढेरों फीचर्स को यूज कर सकते हैं, दस हजार से ज्यादा ऑडियो बुक्स को एक्सेस कर सकते हैं। Kuku FM पर already 2.3 million active paid subscribers हैं और यहां हिंदी, इंग्लिश के अलावा रीजनल लैंग्वेजेस में भी आपको ऑडियो बुक्स मिल जाएंगे। Kuku FM के फर्स्ट मंथ के सब्सक्रिप्शन पे 50% ऑफ आपको मिलेगा if you use the coupon code DB50। That means only for 49 rupees instead of 99 आपको 10,000 ऑडियो बुक्स आप अनलॉक कर सकते हैं। Kuku FM का लिंक और कूपन कोड मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ है। I am sure you will benefit out of it. Anyways, back to the story. G20 की Presidency सेरेमोनियल है, बात समझ में आ गई। लेकिन चाहे ये जितनी भी सेरेमोनियल हो, चाहे ये जितनी भी रोटेशनल हो, भारत इस अवसर को काफी सीरियसली ले रहा है। सितंबर में शेड्यूल्ड G20 leaders summit के अलावा इस पूरे एक साल में 200 से भी ज्यादा मीटिंग्स हो रही हैं भारत के 50 से भी ज्यादा शहरों में, जो हम होस्ट करेंगे। सिर्फ सितंबर में मेन समिट के लिए दिल्ली को तैयार करने में 1000 करोड़ से ज्यादा खर्च की बात की जा रही है, इतना अनुमान लगाया जा रहा है। अब इस खर्चे के पीछे डिप्लोमेटिक रीजन है, काफी सॉलिड रीजन है। आज के दुनिया में लगभग सभी देश मल्टीलैटरलिज्म की बात कर रहे हैं। पूरी दुनिया इस बात को मानती है कि यूएन जैसे इंस्टीट्यूशंस दुनिया की आज की हकीकत को नहीं दर्शाते हैं। ऐसे में G20 जैसे ग्रुप्स एक इंपॉर्टेंट ऑल्टरनेटिव फोरम बन जाती है और भारत का यहां वर्चस्व कायम करना काफी जरूरी बन गया है। ग्लोबल साउथ और इमर्जिंग इकोनॉमीज के नजरिए से देखा जाए तो G20 की अहमियत और भी ज्यादा है। आखिर G20 अपने आप को एक ऐसा प्लेटफॉर्म पाती है जहां दुनिया के हर हिस्से से आवाज उठाई जा सकती है और उनकी सुनी भी जाती है, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि चार पांच देश ऐसे हैं जो वीटो का नाम लेकर सारा एजेंडा अपने आप कर ले और सारे डिसीजंस को खुद ही कंट्रोल करे, जिस वजह से यूएन का बेड़ा गर्क होकर रखा है। ऐसे समय में जब एक साल से यूक्रेन वॉर के चक्कर में सारी दुनिया का ध्यान बटा हुआ है, उस समय डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज के कई मुद्दों को उतनी अटेंशन नहीं मिल रही है जितनी मिलनी चाहिए। इश्यूज जैसे फूड एंड एनर्जी सिक्योरिटी ले लीजिए, recovery from pandemic, debt distress ले लीजिए, ग्लोबल इकोनॉमिक स्लोडाउन ले लीजिए, क्लाइमेट चेंज तो है ही है। ऐसे कई प्रॉब्लम्स हैं जो सोल्यूशन जिसका इमर्जिंग कंट्रीज के लिए कोल्ड वॉर के ये राइवलरी से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भाई खाने को लाले पड़ रहे हैं।
G20 presidency Bharat को वो मौका देता है जिससे ये ग्लोबल साउथ के मुद्दों को उठाकर ना सिर्फ अपने सिटीजन्स माने हमारे लिए एक डिजायरेबल रिजल्ट अचीव किया जाए, बल्कि खुद को हम ग्लोबल साउथ का लीड बना सके, एक लीड पोजीशन पर हम आ सके। तो वर्चस्व स्थापित करने के लिए हमारे लिए G20 बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये सब अचीव करना अच्छा तो लगता है, सुनने में भी अच्छा लगता है, थियरी में अच्छा लगता है, लेकिन जब तक वर्ल्ड पावर सेम पेज पर नहीं होंगे तब तक यह होना बहुत मुश्किल है। और लीडिंग पावर जैसे यूएस, यूरोप, चाइना, रशिया अपनी कोल्ड वॉर राइवलरी छोड़कर दुनिया के असली मुद्दों को सॉल्व करने बैठेंगे, उसकी कोशिश करेंगे, ये एक्सपेक्टेशन थोड़ा ज्यादा हो गया। इंटेंस जियोपॉलिटिकल टेंशंस के चलते जब दुनिया में रियल वॉर चल रहा हो तब बाकी कंट्रीज भी ना अपना ही अपना सब देख रही हैं। हमने भी अपना तेल खरीदने की कोशिश की जैसे, और खरीदा भी सस्ते में। उधर यूएस और नेटो इस चिंता में लगी हुई हैं कि यूक्रेन के पास हथियार कम ना हो जाए, रशिया का वर्चस्व यूक्रेन में और बढ़ ना जाए। उधर चाइना को भी वो धमका रहे हैं कि तुम दूसरी पार्टी को हथियार मत दो। उधर पुतिन अपना गेम खेल रहा है, कह रहा है झोंकूंगा नहीं। इस सब के बीच में G20 बेचारा फंसा हुआ है, उसका एजेंडा फंसा रह रहा है। एक तरफ रशिया और अब चाइना जो कहता है कि भाई यूक्रेन वॉर की बातें पॉलिटिकल है, इसका G20 इकोनॉमी से कोई लेना देना है ही नहीं है, आप अपना काम यहां आगे बढ़ाइए। वहीं यूएस और यूरोप कह रही है बिना रशिया की कड़ी निंदा किए हम किसी भी फोरम में काम बढ़ने ही नहीं देंगे। अब बीच में इंडिया,
चक्की पीसिंग and piecing and piecing and piecing.
ऐसा ही चलता रहा तो सवाल G20 के रेलेवेंस तक आ जाएगी, क्योंकि यह फोरम कंसेंसस के माध्यम पर चलता है और ऐसे तनावपूर्ण माहौल में कंसेंसस अचीव करना तो अभी फार फेच्ड ही लग रहा है, नियर इंपॉसिबल है। अब बिना किसी काम के, बिना किसी कंसेंसस के, बिना किसी एडवांसमेंट के, अब कोई फोटो खिंचवाने नेता टाइप लोग थोड़े ही ना आएंगे यहां। और ऐसा टाइम वेस्ट जब वो नहीं करेंगे तो फिर G20 पर सवाल उठेगा। अरे भैया, दुनिया में एक ऑल्टरनेटिव मल्टीलैटरल फोरम उभर रहा था, अब वो समय के साथ रिडंडेंट ना बन जाए जैसा कि यूएन बन गया है। तो एक और बहुत बड़ी चिंता का विषय होना हमारे लिए यह चाहिए कि जब रशियन एग्रेशन की बात हो रही है, इतने खुले तरीके से हो रही है, तब भी हम बात चाइना के एग्रेशन के बारे में नहीं कर रहे हैं, मौन व्रत रखकर बैठे हुए हैं। देशवासियों को यह बोला जा रहा है कि हमारे देश पर तो कोई आया ही नहीं है, कोई घुसा ही नहीं है, और वहां G20 लेवल पर हम उनके साथ मीटिंग कर रहे हैं, चाइनीज के साथ हाथ मिला रहे हैं। हमारे विदेश मंत्री इंटरव्यू में यह कह रहे हैं कि भाई हम क्या कर सकते हैं, चाइना इतना बड़ा इकोनॉमी है, इतना बड़ा देश है, लड़ाई थोड़ी ना कर सकते उसके साथ। अरे भाई, अगर G20 जैसे प्लेटफॉर्म पे अपने देश में चाइना को एक्सपोज नहीं करोगे, कम से कम लाल आंख नहीं दिखाओगे, तो फिर फायदा क्या?
या शायद चाइना को लाल आंख दिखाना एजेंडा में ही नहीं है। अब भाई व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की माने तो पिछले साल फरवरी के महीने में मोदी जी के कहने पर रशिया और यूक्रेन ने छह घंटे तक युद्ध रोक दिया, जिससे हमारे स्टूडेंट्स वहां से बाहर निकल सके। लेकिन पता नहीं ऐसा क्या हो गया है कि इस फरवरी तक आते आते G20 लीडर्स का एक जॉइंट स्टेटमेंट, एक कागज का फर्रा भी हम इशू नहीं करवा पा रहे हैं। चाइना को लाल आंख दिखाना तो दूर की बात है। और भारत ऐसे समय पर एक आर्बिटर की भूमिका निभा सकती थी, एक देश जिसकी सभी सुने। अगर ऐसा होता तो हमारे देश की गरिमा सच्ची में बहुत ऊपर जा सकती थी। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि आज भारत के पास वो मॉरल हाई ग्राउंड नहीं है। अरे दुनिया का अस वर्सेस देम तुम क्या सुलझाओगे जब अपने ही देश में अस वर्सेस देम की जंग छिड़ी हुई है? हाँ, अरे भाई तुम दुनिया में पीस की बात कैसे करोगे जब देश के अंदर ही एक कौमी जंग छेड़ के रखी है, हेट लोगों के जुबान से टपक रही है। ऐसे में तुम्हारी बातों को सीरियसली कौन लेगा? माना कि आने वाले G20 summit माने आने वाले महीने भारत के लिए काफी क्रिटिकल हैं, और यह भी सच है कि भारत ने कभी एक साथ इतने सारे वर्ल्ड लीडर्स को होस्ट नहीं किया है, और अब तो पुतिन की भी समिट में आने की बात है, तो यह अपने आप में एक अचीवमेंट होगा, तो काफी गर्व की बात है हम सबको एक टेबल पर अगर ला सके। पर इसका मतलब यह नहीं होना चाहिए कि फोकस हम समिट से हटाकर ज्यादा डोमेस्टिक पॉलिटिकल मार्केटिंग पर दे। G20 के पोस्टर्स को देखकर तो यही लगता है कि मामला है <clears throat> कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना। कोविड सर्टिफिकेट के बाद अब G20 के पोस्टर दिखने को मिल रहे हैं, चलो यह भी मंजूर है, मंजूर है जी। अगर, अगर नवंबर दिसंबर तक आप भारत को अंतरराष्ट्रीय स्तर पर आप सारे लीडर्स को एक साथ ला पाओ, मंजूर है यह पोस्टर। अगर देश की तरक्की के लिए आप अग्रीमेंट साइन कर पाओ, मंजूर है यह पोस्टर। अगर G20 को आप एक पावरफुल वॉइस बना सको और साथ ही साथ चाइना को दो चार खरी कोटी सुना सको, तब जितने पोस्टर छपवाने आप छपा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको क्या लगता है G20 से हम इंटरनेशनली कुछ अचीव कर पाएंगे या सारी अचीवमेंट सिर्फ डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में होंगी? नीचे कमेंट पे लिख के दीजिए, बताइए हमें। Thanks to Kuku FM for making this episode possible. Kuku FM को पर्सनली मैं भी काफी सुनता हूं, आप भी एक बार जरूर ट्राई कर सकते हैं। फर्स्ट मंथ डिस्काउंट कोड और डाउनलोड लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। More episodes coming up, thanks for watching.
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।